आज 4 फरवरी 2021, आज के दिन आपके प्यारी कंपनी टाटा पावर लिमिटेड का यहाँ पर रिजल्ट Q3 का आ चुका है और यहाँ पर आपके साथ नो अबाउट investment डिस्कस करेगा रिजल्ट कैसा आया है और अगला टारगेट स्टॉक के लिए क्या होगा ये भी हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। लेकिन सिर्फ उससे पहले छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बार बार आपको मैं कहता रहता हूँ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत सी चीज़ आप यहाँ पर लाइफ में मिस कर रहे हैं, उनको मिस नहीं करना चाहिए। तो सर जितना हो सके चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और अपडेट रहने की कोशिश कीजिए। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले यहाँ पर आपको दो तीन चीज़ें बताऊंगा और उसके बाद मैं जाऊंगा जो पीडीएफ या फिर एक्सचेंज के वेबसाइट के ऊपर अपलोड हुआ है बीएसई के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर, वो दिखाऊंगा। लेकिन उससे पहले जो एनएसई के ऊपर कारोबार की स्थिति जो रही है आज की डेट में, यानी कि 4 फरवरी 2021 को, वो आपको बताना चाहूँगा। देखिए सर, नौ करोड़ पैंतालीस लाख तेरह हज़ार तीन सौ तिरासी स्टॉक की यहाँ पर ट्रेडिंग हुई है। उनमें से एक करोड़ चौरानवे लाख अड़तीस हज़ार तीन सौ बावन स्टॉक की डिलीवरी उठाई गई है। परसेंटेज ऑफ डिलीवरी निकाले तो यहाँ पर सब निकलेगा लगभग इक्कीस परसेंट, बीस इक्कीस परसेंट के आसपास की डिलीवरी उठाई गई है। एडजस्टेड क्लोजिंग प्राइस नब्बे रुपया। तो सर नब्बे रुपया तो आ चुका है। मैं यहाँ पर आपको फिफ्टी के लेवल से यहाँ पर आपको बता रहा हूँ कि स्टॉक को बाय कीजिए, बाय कीजिए, बाय कीजिए। जिन लोगों ने सुना आज मोटा मुनाफा कमा रहे हैं, लेकिन जिन्होंने अभी तक नहीं सुना, इसलिए नहीं सुना क्योंकि सर चैनल को आपने सब्सक्राइब करके नहीं रखा था। बहुत से इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपने मिस कर दिया है। लेकिन कोई कोई बात नहीं है सर, देर अभी तक नहीं हुई है, स्टॉक अभी यहाँ पर से बहुत ऊपर जाने वाला है। कितना ऊपर रिजल्ट डिस्कस करने के बाद यहाँ पर आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले एक साल का रिटर्न जो दिया है स्टॉक ने बनाकर आपको, वो भी एक बार देखना ज़रूरी है। 56.73% का रिटर्न एक साल के चार्ट के ऊपर स्टॉक ने बनाकर ऑलरेडी दे दिया है। अब कितना भागेगा ये वो सारा कुछ क्या होगा सब कुछ बताऊंगा। चलिए पहले रिजल्ट देख लेते हैं कैसा रहा है रिजल्ट। तो उसके लिए उसका जो पीडीएफ है वो पीडीएफ हम लोग यहाँ पर ओपन कर लेंगे। तो जैसा आप देख रहे हैं जो टाटा पावर का Q3 का रिजल्ट है और आउटकम ऑफ बोर्ड मीटिंग, ये सारा कुछ आपके सामने यहाँ पर ओपन कर लिया है। 4 फरवरी 2021 को ये खबर आती हुई आपको दिख रही है। और क्या कुछ और जो यहाँ पर बोर्ड मीटिंग में हुआ वो आप यहाँ पर चाहे तो देख सकते हैं। और इस पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए आपको बीएसई के ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट करना होगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा अगर आप चाहे तो। उसके बाद देखेंगे तो सर ये जो रिजल्ट आया है ये कैसा आया है ये हम लोगों को देखना होगा। रिजल्ट की बात करें तो यहाँ पर आप देख पाएंगे statement of consolidated financial result for the quarter and nine month ended thirty first December two thousand twenty, यानी कि जो तीन महीने तिमाही रिजल्ट है वो यहाँ पर आपके सामने दिखेगा। और जो फिगर्स आप ये देख रहे हैं साहब, ये सारा कुछ करोड़ में है, ठीक है सर। तो यहाँ पर आपको ये भी देखना है, इंपॉर्टेंट है। तो आप देख पाएंगे इनकम, सबसे पहले इनकम देखना होगा। इनकम यानी कि जो उसका रोज़गार जिसको कहते हैं, तो वो कैसा रहा है। उसके बाद देखेंगे प्रॉफिट कैसा रहा है, एक्सपेंसेस क्या कुछ रहा है और अर्निंग पर शेयर यानी कि ईपीएस की क्या सिचुएशन रहती है। तो आप देख पाएंगे सर इनकम की बात करें तो जो टोटल इनकम दिसंबर के क्वार्टर में हुआ है इनका, वो कितना हुआ है सात हज़ार सात सौ दो करोड़ का।
और वही अगर आप यहाँ पर देखें ईयर ऑन ईयर अगर आप एक साल पीछे चले जाए तो आप देख पाएंगे 7,136 करोड़ के मुकाबले 7,702 करोड़ का इनका रेवेन्यू यहाँ पर आया है, जो इनकम है वो आया है। उसके बाद बात करें जो इनका अदर्स इनकम है वो यह वो भी यहाँ पर आप देख पाएंगे ईयर ऑन ईयर बढ़ता हुआ दिखेगा, लेकिन ये सिचुएशन थोड़ी सी आपको मायूस दिखा सकती है अगर आप इस Result को क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस के ऊपर जज करेंगे। सितंबर 2020 का जो अगर आप क्वार्टर यहाँ पर एज एग्जाम्पल ले लें तो आप देख पाएंगे सर 8,441 करोड़ के मुकाबले 7,702 करोड़ का यहाँ पर रेवेन्यू जनरेट हुआ है। तो सर क्वार्टर ऑन क्वार्टर थोड़ी सी यहाँ पर सिचुएशन खराब रही है, लेकिन ईयर ऑन ईयर की बात करें तो सर यहाँ पर आपको सिचुएशन अच्छी दिखेगी। उसके बाद बात करें सर जो एक्सपेंसेस इनका टोटल एक्सपेंसेस रहा है सर वो भी देखें तो सर एक्सपेंसेस यहाँ पर थोड़ा बढ़ चुका है। एक्सपेंसेस आप देख पाएंगे ईयर ऑन ईयर देखें तो सर थोड़ा बढ़ चुका है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो सर आपको यहाँ पर एक्सपेंसेस जो कि यानी कि खर्चा है तो वो यहाँ पर कम होता हुआ दिखेगा। तो ओवरऑल अगर आप खर्चा और रेवेन्यू की बात करें इनकम, तो सर देख पाएंगे ईयर ऑन ईयर जो इनकम है वो अच्छा है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर जो खर्चा है वो अच्छा है, ठीक है। खर्चा कम हुआ है क्वार्टर ऑन क्वार्टर और इनकम बढ़ चुका है ईयर ऑन ईयर, ठीक है सर। तो ये तो मोटा मोटी आपको यहाँ पर समझ में आ गया। बाकी यहाँ पर देखेंगे सर प्रॉफिट हुआ है या लॉस हुआ है, तो आप देख पाएंगे जो यहाँ पर 11 नंबर का जो यहाँ पर आपको देख पाएंगे जो कॉलम है यहाँ पर नंबर है net profit for the period from continuing operation. तो यहाँ पर आप देख पाएंगे जो इनका नेट प्रॉफिट हुआ है वो कितना हुआ है आप देख पाएंगे। जो एक साल पीछे चले जाए तो आप देख पाएंगे 273 करोड़ का इनका प्रॉफिट था, वो प्रॉफिट थोड़ा सा कम होकर 233 करोड़ का रह चुका है। और क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो सर 390 करोड़ के प्रॉफिट के मुकाबले 233 करोड़ का प्रॉफिट कंपनी ने यहाँ पर शो किया है या फिर दर्ज किया है एक्सचेंज के वेबसाइट के ऊपर। और प्रॉफिट और loss from discontinuing continued operation की बात करें वहाँ पर भी देखें तो सर जो इनका डिसकंटिन्यूइंग ऑपरेशन है यानी कि जो अ, अभी अ, बंद है जो ऑपरेशन उनकी बात करें तो सर यहाँ पर देखेंगे तो वहाँ पर प्रॉफिट हुआ है। खर्चा कम करके सर देखें तो प्रॉफिट आया है, ये तो सीधा सीधा दिख रहा है। प्रॉफिट फॉर द पीरियड की बात करें यानी कि profit for the period, complete profit for the period की बात करें 13 नंबर का जो यहाँ पर ये नंबर है, यहाँ पर आप देख पाएंगे 13 नंबर का प्रॉफिट फॉर द पीरियड, यहाँ पर आप देख पाएंगे सर 260 करोड़ के मुकाबले 260 करोड़ का एक साल पहले इनका प्रॉफिट हुआ था इस वाले क्वार्टर में, थर्ड क्वार्टर में, उसके मुकाबले 318 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। और अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो सर 370 करोड़ के प्रॉफिट के मुकाबले 318 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। तो सर यहाँ पर मैं आपको सीधा सीधा सिंपल लैंग्वेज में बताना चाहूँगा सर Result खराब नहीं है, ये आप समझ लीजिए, Result खराब नहीं है। हो सकता है थोड़ा एक्सपेक्टेशन अच्छा था, तो उसके चलते हो सकता है थोड़ा Result यहाँ पर क्वार्टर ऑन क्वार्टर थोड़ा सा प्रॉफिट कम हुआ है, इसके चलते हो सकता है थोड़ा सा नेगेटिव इंपैक्ट भी स्टॉक में देखने को मिले। लेकिन सर लॉन्ग टर्म की बात करें कोई ये Result कोई यहाँ पर लॉन्ग टर्म में खराब इंपैक्ट नहीं डालेगा जितना मुझको समझ में आ रहा है सर। बाकी यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा ईपीएस यानी कि अर्निंग पर शेयर की बात करें, यहाँ पर आप देख पाएंगे जो फेस वैल्यू है स्टॉक का ये एक रुपये क्या है। और यहाँ पर देखिए basic and diluted earning per share की बात करें ये भी यहाँ पर आपको दिखा रहा है। तो सर यहाँ पर देखेंगे तो सर ईपीएस की बात करें, ईपीएस आपको थोड़ा सा कम होता हुआ दिख रहा है जो यहाँ पर मेरे को नज़र आ रहा है। तो सर ईपीएस थोड़ा सा कम हुआ है, लेकिन सर ये ईपीएस अगर आप बात करें फ्रॉम डिसकंटिन्यू के ऑपरेशन की बात करें सर, उसमें जो इनका ईपीएस था वो तो घाटे में था, उसको अगर आप निकाल दीजिए तो ओवरऑल आपको मोटा मोटी यहाँ पर देखिए तो सर ओवरऑल जो Result की बात करें तो सर Result बेहद ज़्यादा ख़राब नहीं आया। यहाँ पर सेगमेंट वाइज भी आपको यहाँ पर रेवेन्यू की बात यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा, सेगमेंट वाइज कैसा कुछ आया है। जनरेशन की बात करें यानी कि पावर जनरेशन का जो इनका सेगमेंट है उसकी बात करें तो सर उसमें देखेंगे तो थोड़ा सा यहाँ पर आपको हर एंगल में quarter on quarter year on year थोड़ा सा रेवेन्यू कम हुआ है जनरेशन में। रिन्यूएबल की बात करें तो सर रिन्यूएबल में आप देख पाएंगे सर रिन्यूएबल में कंपनी दबाकर कामकाज कर रही है सर। यहाँ पर आप देख पाएंगे जो रेवेन्यू आया है वो आप देख पाएंगे बहुत ही अच्छा आया है, quarter on quarter year on year दोनों में ही अच्छा आया है। ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें उसमें भी देखेंगे तो सर ईयर ऑन ईयर थोड़ा सा कम हुआ है, लेकिन ईयर ऑन ईयर थोड़ा सा ज़्यादा है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर थोड़ा सा कम है। अदर्स की बात करें अदर्स इनकम स्टेबल ही है, ईयर ऑन ईयर थोड़ा सा कम हुआ है। उसके बाद अगर आप देखें तो सर जो इनका सेगमेंट Result है वो भी आप यहाँ पर देख पाएंगे, जो प्रॉफिट वगैरह है सर वो भी आप यहाँ पर देख पाएंगे। बाकी जो एसेट वगैरह है ये भी आप यहाँ पर देख पाएंगे Result के ऊपर। आप एक बार इनको देख लीजिए, मैं आपको ज़्यादा यहाँ पर बताना नहीं चाहूँगा क्योंकि सर वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है। जो यहाँ पर मुद्दे की बात है वो यहाँ पर ऑलरेडी ख़त्म हो चुकी है सर। बाकी स्टॉक के ऊपर हम लोग एक बार लौटेंगे, लेकिन उसके बाद एक बार देख लेंगे क्या कुछ यहाँ पर और आ, क्या कुछ आया है Result, एक बार देखना ज़रूरी है। आ, बाकी अगर आप यहाँ पर देखें share of net profit associate and joint ventures की बात करें इसमें भी देखें तो सर ये तो सर मतलब क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करें तो ये और ज़्यादा कुछ सर यहाँ पर देखने वाली बात नज़र नहीं आ रही है। स्टैंड अलोन Result की बात करें तो सर ये भी आप देखना चाहें तो सर देख लीजिए। मैं आपको कहना चाहूँगा सर सीधा सीधा आप पीडीएफ डाउनलोड कीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। Result देखना भी खुद से सीखिए सर, क्योंकि ज़िंदगी में आपके पास हर वक्त कोई नहीं रहेगा आपको सिखाने के लिए, समझाने के लिए। तो सर आपको अपना काम खुद से ही करना होगा, रिसर्च आपको खुद से ही सीखना होगा, क्योंकि सर आपको लंबे अवधि के लिए मार्केट में रहना है। तो यही कुछ आपको बताना चाहूँगा। बाकी एक बार स्टॉक के प्राइस के ऊपर लौटना, यहाँ पर मैं स्टॉक के प्राइस के ऊपर आ चुका हूँ और यहाँ पर टारगेट क्या कुछ निकल के आ रहा है, मैं क्या सोच रहा हूँ। देखिए सर ये स्टॉक आपको टेक्निकल के ऊपर बहुत ज़्यादा यहाँ पर अगर आप बेस करके चलेंगे तो ये स्टॉक हो सकता है आपको इतना खासा आपको मोटिवेशन ना दे बाय करने के लिए, लेकिन जो सेंटीमेंट स्टॉक के बता रहे हैं कि ये स्टॉक तो तीन डिजिट में जाने के लिए बेताब है, बेताब है सर। यहाँ पर वर्ड क्या कह रहा हूँ सर समझने की कोशिश कीजिए, बेताब है। और डिलीवरी की सिचुएशन भी मैंने आपको यहाँ पर दिखाया। तो सर लोग यहाँ पर आपको क्या कुछ बोल रहे हैं उसके चलते मैं आपको कहना चाहूँगा अगर आप यहाँ पर खरीदारी करना चाहते हैं, देखिए सर जो लोग फ्रेश खरीदारी करना चाहते हैं उनके लिए पहले बता दूंगा और जिन्होंने खरीदारी करके रखा है उनको क्या क्या करना चाहिए वो आपको लास्ट में बताऊँगा। तो सर अगर आप खरीदारी करना चाहते हैं तो आपको कहना चाहूँगा हर वो गिरावट TATA POWER के लिए, हर वो गिरावट यहाँ पर आपके लिए अपॉर्चुनिटी है, तो उस अपॉर्चुनिटी को मिस मत कीजिए। लंबे अवधि का नज़रिया सोचिए सर, कम से कम तीन से लेकर पाँच साल का नज़रिया रखिए। उसके हाँ उसके अंदर आपको बीच में हो सकता है पार्शियली प्रॉफिट बुक भी करना पड़े, क्योंकि स्टॉक का प्राइस तो डेफिनेटली यहाँ पर मुझको जो नज़र आ रहा है, मेरा जो अनुमान है स्टॉक का प्राइस यहाँ पर आपको दो सौ तक भी दिख सकता है। लेकिन सर समय का फेर है, समय की बात है, कहाँ तक क्या कितना पहुँचता है ये देखना इंपॉर्टेंट है। उड़ी उड़ी बातें कहना मैं नहीं चाहूँगा, लेकिन मैं जो सोच रहा हूँ ये भी आपको बताना चाहूँगा सर।
मैं क्या यहाँ पर अंदाज़ा लगा कर चल रहा हूँ। देखिए सर स्टॉक मार्केट में आपको भविष्य तो दिखता नहीं है सर, फ्यूचर तो दिखता नहीं है सर, तो कि सारा कुछ जो कि सर अनुमान और प्रेडिक्शन के चलते ही होता है। और आपको यहाँ पर अच्छी कंपनी में निवेश करना चाहते हैं तो सर यहाँ पर ये करना चाहिए। बाकी सर इनका कुछ जॉइंट वेंचर के साथ यहाँ पर कुछ बातचीत चल रही है सर, वो भी क्या कुछ निकल के आता है वो भी आप एक बार देख लीजिएगा। उसके बाद अगर आप देखिए इनका जो डेट वगैरह है वो भी यहाँ पर आधा हो सकता है, क्या कुछ हो रहा है वो भी हमको देखना होगा। जब वो खबर वगैरह आती है सर आपको उसके अकॉर्डिंग मैं आपको अलग से एक स्पेशल वीडियो बनाकर बताऊंगा। बाकी अगर आप चाहते हैं स्टॉक को बाय करना तो सर गिरावट का वेट कीजिए खरीदारी करने के बाद करने के लिए, और फ्रेश खरीदारी इस प्राइस के ऊपर भी करना चाहते हैं तो सर एसआईपी मोड में कर सकते हैं। और एक बार में पूरा पैसा मत लगाइए, प्रॉफिट थोड़ा कम होता है कोई बात नहीं है सर, लेकिन लॉस कम से कम होना चाहिए, इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा एसआईपी मोड में खरीदारी कीजिए। वेट अगर आप नहीं करना चाहते, बाकी वेट करना चाहते हैं तो सर कर सकते हैं, लेकिन अपने रिस्क पर। लेकिन और एक बात, आप अपना रिसर्च पहले कीजिए। और आपको एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, ये स्टॉक मेरे निजी पोर्टफोलियो में भी है, तो एक डिस्क्लेमर था। और जो लोगों ने यहाँ पर खरीदारी करके रखा है उनको मैं कहना चाहूँगा सर, अगर आप 50% से ज़्यादा के प्रॉफिट पे हैं, शब्दों के ऊपर गौर कीजिए क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है सर। अगर आप 50% से ज़्यादा के प्रॉफिट में हैं तो आप, मैं आपको कहना चाहूँगा 20% के आसपास यहाँ पर आप प्रॉफिट बुक कीजिए, क्योंकि सर प्रॉफिट बन रहा है, इस प्रॉफिट को घर अगर आप नहीं लेके जाएंगे तो वो बेवकूफ़ी होगी। तो सर 20% के आसपास प्रॉफिट बुक कीजिए। और अगर आप नहीं करना चाहते तो सर आप यहाँ पर लंबे अवधि के लिए रख भी सकते हैं, लेकिन कहना चाहूँगा सर शॉर्ट टर्म में प्रॉफिट बन रहा है, उस प्रॉफिट को थोड़ा सा ही सही घर में ले जाना चाहिए। डिस्क्लेमर मेरे निजी पोर्टफोलियो में भी है। और अगर आप मेरे से पूछेंगे मैं यहाँ पर क्या करना चाहूँगा सर, तो सर मैं आपको कहना चाहूँगा सर देखिए, मैं यहाँ पर शॉर्ट टर्म के लिए कोई स्टॉक लेता ही नहीं हूँ, मैं शॉर्ट टर्म के लिए कोई स्टॉक लेता ही नहीं हूँ। हाँ, पर्सनली प्रॉफिट बुक मैं हमेशा थोड़ा बहुत करता रहता हूँ, लेकिन सर मेरा जो विज़न रहता है सर, मैं यहाँ पर हमेशा लंबे अवधि के बारे में ही सोचता हूँ, लंबे अवधि के बारे में, यानी कि पाँच साल से ज़्यादा का, ठीक है सर। तो अगर मैं किसी स्टॉक को लेता हूँ तो सर पाँच साल में डेफिनेटली उसको रखना पसंद करता हूँ। बाकी यहाँ पर TATA POWER की बात करें, मैं यहाँ पर भी पाँच साल के ज़्यादा का नज़रिए से ही यहाँ पर निवेश किया हुआ हूँ। तो sir personally profit book sir वो तो हर किसी को करना चाहिए, प्रॉफिट बनता है तो प्रॉफिट घर पर ले जाना चाहिए। बाकी जो लोग यहाँ पर अभी तक नहीं खरीदारी की है उनको कहना चाहूँगा रिसर्च पहले कीजिए, उसके बाद कोई भी डिसीजन लीजिए। रिजल्ट खराब इतने ज़्यादा नहीं आया है, अच्छे भी बहुत ज़्यादा यहाँ पर एक्सपेक्टेशन को बीट कर दे, देने वाला भी रिजल्ट नहीं आया, ओवरऑल ठीक ठाक रिजल्ट आया है, खराब भी नहीं अच्छा भी नहीं। दोनों पैरामीटर्स को निकाले क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर, तो सर यहाँ पर आपको रिजल्ट स्टेबल ही नजर आएंगे। तो इस रिजल्ट के चलते स्टॉक आपको अच्छा खासा रिटर्न भी देता हुआ नजर आएगा शॉर्ट टर्म की बात करें तो। और हो सकता है कल के सेशन में ये स्टॉक आपको थोड़ा सा गिरावट दिखाए तो यहाँ पर खरीदारी कीजिए, लेकिन अमूमन जो कुछ लगता है सर स्टॉक आपको कल तेज़ी ही दिखा सकता है। देखिए सर यहाँ पर मैं भगवान तो नहीं हूँ कि मुझको फ्यूचर दिखता है, तो सर यहाँ पर तेज़ी दिखा सकता है ऐसा मुझको लगता है। बाकी सर मैं पूरी तरह से गलत भी हो सकता हूँ, तेज़ी दिखाने का संभावना जो है सर वो ज़्यादा है। बाकी सर क्या कुछ होता है ये तो कल ही कल ही बताएगा। और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर से बताएं। और अगला वीडियो सर यहाँ पर देखें तो सर स्पाइस जेट के ऊपर आने वाला है, और उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस करके रखिए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुँच जाए। Thank you, जय हिंद।